ओम नारायण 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 नारायण। सब मित्रों को राम राम। दोस्तों, अभी दो दिन पहले Ayushmann Khurrana की नई फिल्म An Action Hero के ऑफिशियल Trailer को रिलीज किया गया, जिसे देखकर मेरे मन से बस एक ही बात निकली कि <laughs> बॉलीवुड कितना ज़्यादा सेल्फ ऑब्सेस्ड है, किस प्रकार से बॉलीवुड अपनी एक काल्पनिक दुनिया में जी रहा है। इस Trailer का एक एक संवाद, एक एक डायलॉग, एक एक सीन देखकर बस यही बात मन से निकल रही थी कि भाई बॉलीवुड कितना ज़्यादा सेल्फ ऑब्सेस्ड है, कैसे अपनी एक काल्पनिक दुनिया में जी रहा है। देखिए, Trailer से जो कुछ ऊपर ऊपर से कहानी हमें पता चल रही वो ये है कि हरियाणा के मंडोटी गांव में ये जो Action Hero मानव है, Ayushmann Khurrana का कैरेक्टर, वो शूटिंग के लिए जाता है फिल्म की, और एक रात्रि को विकी सोलंकी नाम के व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है। अब ये बस मृत्यु है या हत्या है पता नहीं, पर उसकी मृत्यु हुई है हमें पता चलता है। और विकी सोलंकी का जो भाई है भूरा सोलंकी, वो पड़ जाता है मानव के पीछे, क्योंकि भूरा को लगता है कि भाई मानव ने ही उसके भाई विकी सोलंकी की हत्या की है। Trailer की शुरुआत में हम देखते हैं कि ये जो Action Hero मानव है वो अपनी गाड़ी में सोया हुआ है और पीछे से ये भूरा सोलंकी आता है और उसकी गाड़ी को टक्कर मारता है। हालांकि यहाँ पर हम देखते हैं कि उसके बाद एक सीन में जो ये मानव है वो इस जो भी है ये मृतदेह है विकी सोलंकी का, उसे देखता है और वहाँ से वो गाड़ी लेकर भाग जाता है। अब वो हत्या उसने की है ऐसा कहीं पर भी Trailer में हमें लग नहीं रहा। Trailer से पता चल रहा है कि जो ये मानव है, Action Hero मानव, वो निर्दोष है और उसे इस पूरे विषय के इस क्या विकी सोलंकी कौन है या उसकी हत्या कैसे हुई इसके बारे में कुछ भी नहीं पता, पर वो फंस गया है ऐसा Trailer देखकर हमें पता चल रहा है। आगे एक सीन में ये जो मानव है Ayushmann Khurrana का कैरेक्टर, वो ये कहता भी है कि पहले पूरी दुनिया मेरे फ़ोटोज़ लेने के लिए मेरे पीछे घूमती थी, पीछे पड़ी रहती थी, और आज वो मेरे जान के पीछे पड़ी हुई है। मैं कल ना किसी को जानता था ना आज किसी को मैं जानता हूँ। और ये बात वो बिल्कुल फ्रस्ट्रेशन में ये बात कह रहा है, तो वो काफ़ी जेन्युइन भी लग रहा है कि भाई वो किसी को जान नहीं रहा और बस वो फंस गया है इस पूरे चक्कर में। और ये जो भूरा सोलंकी का कैरेक्टर है उसे निगम पार्षद कहा गया है और बिल्कुल ही शॉर्ट टेम्पर्ड, गुस्सेल, हिंसक प्रवृत्ति का, बात बात पर हाथ उठाने वाला, बंदूकों से गोली वगैरह मारने वाला, इस प्रकार से एक अति ऐसा मतलब गलत कैरेक्टर एक प्रकार से उसे दिखाया है। अब गांव में रहने वाला व्यक्ति तो ऑब्वियसली इसी प्रकार से स्टेरियोटाइप किया जाता है गांव के लोगों को बॉलीवुड की फिल्मों में आ, कि उनके पास ज़्यादा बुद्धि होती नहीं है। आ, अब एक हीरो है तो उस पर ही ऑब्वियसली किस प्रकार से लोग संशय कर रहे हैं, देश में भी कैसा एक एक बॉलीवुड के विरुद्ध कैसे वातावरण है, लोग बॉलीवुड को बायकॉट की बातें कर रहे हैं, जबकि वो सच्चाई क्या है ये जानने का प्रयास भी नहीं कर रहे हैं, पर एक एक जज कर किया जा रहा है बॉलीवुड के एक्टर को, बॉयकॉट की बातें की जा रही है बिना कुछ जाने। तो मीडिया हो, अर्नब गोस्वामी जैसा दिखने वाला एक कैरेक्टर भी हमें देखने को मिल रहा है जो ये कहता है कि हमारा Action Hero, हमारा यूथ आइकॉन कहाँ है। <laughs> आगे एक लाइन में वही मीडिया जो अर्नब का जैसा दिखने वाला जो कैरेक्टर वो कहता है कि it's time we change our heroes, अब ये समय आ गया है कि हम हमारे हीरोज़ को चेंज कर ले। और उस कैरेक्टर को ऑब्वियसली बेवकूफ़ की तरह, मूर्ख की तरह दिखाया गया है, जो अर्नब गोस्वामी से इंस्पायर्ड कैरेक्टर लग रहा है। इसके अलावा एक दूसरा भी एक मीडिया का एक पत्रकार हमें देखने को मिल रहा है जो ये कहता है कि मानो के फिल्मों की बॉयकॉट का ऐलान कर दिया गया है। तो मतलब मीडिया हो या देश के लोग हो, किस प्रकार से बॉलीवुड को जज कर रहे हैं, हा? किस प्रकार से मतलब एक हीरो जो अपना काम ईमानदारी से कर रहा है, जो पहले ना किसी को जानता था, ना अब किसी को जानता है, ना उसको इससे इस पूरे विषय के बारे में कुछ पता है, वो तो शांति से अपना काम कर रहा था, पर भाई देखो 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 कैसे जज किया जा रहा है बॉलीवुड को। <laughs> इसलिए मैंने कहा इस Trailer का एक एक सीन, एक एक संवाद, डायलॉग सुनने के बाद में यही बात आ रही थी मन में कि भाई बॉलीवुड कितना ज़्यादा सेल्फ ऑब्सेस्ड है। मतलब वो फिल्में भी बनाता है तो उसमें आम लोगों का जीवन हमें देखने को नहीं मिलेगा, जिससे आप हम रिलेट कर सके ऐसा कुछ देखने को नहीं मिलेगा। वो खुद को ही जस्टिफाई करने वाली फिल्में बनाए जा रहे हैं। हा? मतलब लोग क्या सोच रहे हैं, आप दशकों से इस देश की संस्कृति, कल्चर, उसे किस प्रकार से टारगेट करते जा रहे हैं, लोगों की आस्था को किस प्रकार से पैरों तले रौंदने वाली फिल्में बनाते जा रहे हैं। हाँ, चाहे वो नक्सलियों को क्रांतिकारी दिखाना हो, आतंकवादियों को जस्टिफाई करना हो, पत्थरबाजों को जस्टिफाई करना हो, कितना ऐसा वो वही सब बातें मैं बार बार बोलना भी ठीक नहीं, पर देखा है ना हमने बॉलीवुड का कंटेंट पिछले कई दशकों में। और आज जब देश की जनता इस पर प्रश्न पूछ रही है, उठा रही है, तो आप उसी जनता जो मतलब बॉलीवुड के विरुद्ध एक, एक प्रकार से बहुत ही शांतिपूर्ण एक असहयोग आंदोलन जैसा हमने देखा पिछले कुछ समय में कि लोग बहुत ज़्यादा पीड़ित हैं बॉलीवुड से, उनके मन में एक पीड़ा है जो बॉलीवुड ने किया है पिछले कुछ दशकों में। और आज जब वो बिल्कुल शांति से अपनी पीड़ा को व्यक्त कर रहे हैं सोशल मीडिया के माध्यम से, तो मतलब उन्हें इस प्रकार से प्रेजेंट करना फिल्मों के माध्यम से कि जैसे उन्हें कुछ समझ में ही नहीं आ रहा हो, वो तो बस ऐसे ही जज कर रहे हैं बॉलीवुड के एक्टर्स को, और वो तो बहुत मतलब जैसे संत हो बॉलीवुड के एक्टर तो। <laughs> तो मतलब मुझे कम से कम Trailer देखकर तो यही वाइब्स आ रहे हैं इससे। आ, और क्या, आ, हाँ, एक और डायलॉग जो भूरा सोलंकी का कैरेक्टर है उसके मुंह से बुलवाया है, जो शॉर्ट टेम्पर्ड है, हिंसक है, बात बात पर मारपीट करता है। एक सीन में वो आ, मानव Ayushmann Khurrana के कैरेक्टर से कहता है कि पब्लिक पागल नहीं है जो तुम्हारी फिल्में देख, देखने जाती है, जिसे तुम अपनी कमाई कह रहे हो ना, वो प्यार है हमारा जो हमने दिया है अपनी मर्जी से। अब ये बात भी जो देखिए जो भूरा सोलंकी के मुंह से बुलवाई है, वो एक बहुत ही गुस्से में आ, मतलब एक अहंकार से जैसे वो बात कह रहा हो, इस प्रकार से उसे प्रेजेंट किया है। कोई सेंसिबल व्यक्ति सेंसिबल वे में ये बात कह रहा हो ऐसा नहीं दिखाया। भूरा सोलंकी उसका कैरेक्टर ही किस प्रकार से प्रेजेंट किया है आप देखिए, और वो ये बात कह रहा है। मतलब आज हम देश में देख रहे हैं, लोग कह रहे हैं कि भाई बॉलीवुड कैसे सेल्फ ऑब्सेस्ड है या जो वो पैसे कमा रहे हैं वो लोगों का प्रेम है, जो बातें आम लोगों के द्वारा हम सोशल मीडिया पर पढ़ रहे हैं, लोग जो बातें बोल रहे हैं उसे कैसे प्रेजेंट किया जा रहा है वो हमें पता चलता है इस Trailer से। मतलब मैंने तो इस प्रकार, मुझे तो यही वाइब्स आ रहे हैं कम से कम Trailer से, इसके कैरेक्टर से। हो सकता है कि कोई इसे अलग प्रकार से इंटरप्रेट करे, पर मुझे तो कम से कम यही लग रहा है Trailer देखकर। एक और बात मिस हो गई बीच में कि भूरा सोलंकी जब इसके पीछे पड़ जाता है मानव के, सुबह सुबह उसकी गाड़ी को टक्कर मारता है और फिर उसी दिन दोपहर को वो लंदन चला जाता है। और फिर ये जो भूरा सोलंकी है वो भी उसके पीछे पीछे यूके जाता है। और उसी दिन की घटना ही हमें इससे पता चलता है कि उस सीन में जो ये मानव है वो ये कहता है कि भाई आज सुबह ही तो मिले थे हम। तो मतलब उसी दिन मानव यूके चला जाता है, वो तो शांति से वहाँ पर जाकर रहना चाहता है, उसे इस सब के बारे में कुछ पता नहीं है, वो तो गलत तरीके से फंसाया गया है या फंस गया है और भूरा सोलंकी तो ज़बरदस्ती उसके पीछे पड़ा है और वो तो घर में जाकर वहाँ पर गोलियाँ चला रहा है। मीडिया में ये न्यूज़ भी आती है कि भाई शूट आउट हो रहा है मानव के जहाँ पर वो रह रहा है वहाँ पर यूके में वगैरह वगैरह। तो ये कुल मिलाकर कहानी, मतलब लगभग तो कहानी पूरी रिवील कर दी है। और एंडिंग भी मुझे तो यही लग रहा है कि भूरा सोलंकी को अपनी गलती पता चल जाएगी कि कैसे उसने मानव को जज किया। विकी सोलंकी की हत्या तो किसी और कारण से ही हुई होगी, हो सकता है कि गांव का ही कोई व्यक्ति हो। <laughs> आ, तो और मानव तो भाई बेचारा फंस गया था, वो तो अपने काम कर रहा था। इस प्रकार से एंडिंग होगा ऐसा लग रहा है। तो कुछ ऐसा एक्सेप्शनल तो Trailer में कुछ भी नहीं दिखा मुझे। कहानी भी लग रहा है कि लगभग पूरी कहानी उन्होंने Trailer में दिखा दी है जितना मैंने समझा है Trailer को। हो सकता है कि कुछ और भी हो, पता नहीं। बाकी दोस्तों आपको क्या लगा इस ये पूरा Trailer देखकर मुझे आप नीचे कमेंट में अवश्य बताना। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, वंदे मातरम।